रेडियो खांची 90.4 FM पर प्रसारित किये जाने वाले विशेवस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुत करता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्यान एवं सकार अत्मक्ता को आगे बढ़ाना। रेडियो खांची 90.4 FM हम सब का रेडियो। मैं दिनेश कुमार सहयक प्राध्यापक अनुबंध जनजातिय एउंग शेत्रिय भाषा विवाग रांची विश्य विद्याले रांची। आज मैं इस कक्षा में MS Semester 4 के छात्र छात्राओं के लिए पेपर 403 के अंतरगत अपनी रचनाएं यानि रचना प्रक्रिया के तहत कहानी विधा के समन्द में आवश्यक जानकारी लेकर प्रस्तुत हूँ। आज मैं कहानी विधा के बारे में आप सबको बताऊंगा। कहानी जो की कथा साहित के अंतरगत आती है एक छोटी विधा है कथा साहित की तो इस विधा में विद्यार्थी कैसे रचना करें इसके समन्द में आवश्यक जानकारी दे रहा हूँ। कहानी लिखने के लिए सबसे पहले आपको कथानक लेना पड़ेगा। कथानक पहला तत्तो है कहानी का जैसा कि आप जानते हैं। कथानक समाज में जो घटनाएं घटती हैं उसको लेकर आप बना सकते हैं। कहानी का मूल आधार है उसके बिना कहानी लिखी ने जा सकती तो कथानक को आप समाज की घटनाओं से प्राप्त कर सकते हैं, उससे ताना बना बुन सकते हैं, समाज में रोज नही नहीं घटनाओं घटती हैं, कुछ अच्छी घटनाओं, कुछ बुरी अवांचित अप्रिय घटनाओं, तो जो घटनाओं आप प्रभावित होते हैं, जि इसलिए उसमें कलपना तत्तो के सहारे आपको एक कथानक का ताना बाना बुनना पड़ता है जब आप कथानक तयार करते हैं तो उसके बाद पात्र की जरूत पड़ती है यानि घटना को घटाने वाले या घटना से प्रभावित होने वाले पात्र कहलाते हैं तो पात्रों का चित्रन भी होना चाहिए, यानि पात्र किस तरह के हैं, आपका प्रतनिदी पात्र जो होता है, जो आपके उद्देश, आपके संदेश को लेकर चलता है, आपके विचारों का नुरूप होता है और जो अन्य पात्र, जो विपरित पात्र होते हैं, वो समाज क जो बुराई को लेकर चलते हैं, तो इस तरह के पात्रों का समावेश करना होता है कहानी में, कहानी में पात्रों की संख्या बहुत लंबी चोड़ी नहीं, बहुत ज्यादा नहीं होनी चाहिए, चुकि कहानी में कथानक छोटा होता है, छोटी विदा होने के चलते, किसी एक प्रसंग को लेकर कहानी बनाई जाती है, तो पात्रों का चित्रन करें, पात्रों का चित्रन आप प्रकट में ज्यादा नहीं करके, उसके क्रिया कलापों के जरीए जाहिर करें कि कैस तरह का पात्र कौन है, उसके विचारों से, उसके समवादों से आप प्रकट कर सकते हैं, पात्रों के बाद आता है समवाद, तो समवाद यानि कथोप कथन, कथोप कथन अत्वा समवाद उसे कहते हैं जो कहानी में आने वाले पात्र आपस में बात्चित करते हैं, बीच बीच में कई कई बात्चित करते हैं पात्र तो उसे ही समवाद कहा जाता है, उस तरह का समवा समवाद का समावेश करने से कहानी में सजीवता आ जाती है, जीवन तता आती है, तो कहानी को सजीव बनाने के लिए और कहानी में गतिशीलता लाने के लिए बीच बीच में समवाद देना अपेक्षित होता है, तो समवाद पात्र के अनुरूप हो, पात्र के व्यक्तित तो चरित्र के अनुरूप हो उसके स्तर सामाजी वैचारिक बौधिक स्तर के अनुरूप हो इस तरह से आप समवाद को रख सकते हैं इसके बाद भाषा और शैली भाषा शैली को भी ध्यान में रखना है आप अपनी भाषा में तो लिखेंगे जरूर लेकिन भाषा का को पढ़ने के लिए मजबूर कर दे यानि उसे प्रवाववित कर दे अपने साथ ब़हा कर ले जाए इस तरह की भाषा होनी चाहिए यानि प्रवा मही भाषा होनी चाहिए भाषा के बाद शैली एक अतत्त्त्व इसी के साथ जोड़ा गया अलग छीज है हाला कि तो शैली लिखो कौंए तरह कि श हैलियों में कहानी लिखी जाती है तो आपको कहानी की मांग यानि कठानक की उस जान लूप आपको शैल का चैयन करना है और प्रस्तूत करनीinhos कहानी तो शैली में ध्यान में रखना है कि इस तरह की शैली होनी चाहिए कि कहानी ज्यादा से ज्यादा प्रभाव शैली बने, पाठक ज्यादा प्रभावित हो उससे, ज्यादा उसके दिल और दिमाग पर असर पड़े, इस तरह की शैली का वर्डन लेकर चलना है, तो इन बातों क को ध्यान में रखना है भाषा और शैली के अंतरगत इसके बाद आ जाता है देशकाल का चित्रन देशकाल से तातपर यह है किस जगह की घटनाओं को आपने कहानी का आधार बनाया है यह घटना क्रम को कहां की घटना किस जगह की घटना है बहुत सारी घटना है जो वैशिव कि जहलक अगर कहानी में दिखाई जाए तो ज्यादा सजीवता आती है कहानी में तो इस बात को ध्यान में रखना है जो कि हर शेत्र का अपना परिवेश होता है तो परिवेश की जहलक परिवेश की जहलक होनी चाहिए देश से ततपर है परिवेश भी परिवेश की जहलक आन पर है सुबह दोपहर, शाम, रात, इत्यादी इसके अलावे जिसे अवधी की घटना या घटना करम को आपने कथानक का आधार बनाया है उस अवधी से आउगत भी कराएं कहानी में चुकि समय परिवर्तन शील है समय के साथ सभयता का विकास हो रहा है नहीं नहीं चीजों का आविश्कार हो रहा है समाज में नहीं नहीं चीजा आ रही है तो जिस समय जो चीजें उपलब थी जिस काल में उसी के अनुरूप वहां चित्रन होना चाहिए समय का चित्रन कई बार कहानी के भाव के अनुरूप भी किया जाता है अगर नई उमीद का चित्रन करना है नई का भी चित्रन कहीं-कहीं पर किया जा सकता है तो देशकाल के चित्रन में इन बातों को ध्यान में रखना है इसके да आजाता है उद्देश या संदेश साहित की कोई भी रचना बिना संदेश बिना उद्देश के नहीं होती तो आपको एक उद्देश लेकर चलना है एक संदेश देना है आपको ये कहानी की घटना मों के जरिये ये जाहिर करना है कि आप कहना क्या चाहते हैं समाज को क्या दि देना चाहते हैं कहानी में? तो इन बातों को ध्यान में रखकर आप कहानी लिख सकते हैं सावधानी कुछ बरतनी है, कहानी की कतावस्तु बहुत लंबी नहीं होनी चाहिए अविश्वस्टिय घटनाओं का उलेख नहीं होना चाहिए अस्वभाविक नहीं होना चाहिए और असामाजिक बातों की स्थापना का आग्रह या प्रयास नहीं होना चाहिए अधिक पात्रों का समावेश नहीं होना चाहिए समवाद बहुत लंबे बोजहिल और बनावटी नहीं होने चाहिए पात्र के अनुकूल होने चाहिए, काल और देश के विपरित किसी प्रसंग या परिवेश का चित्रन नहीं होना चाहिए, उद्देश और संदेश कभी भी सामाजिक सांस्कृतिक राष्ट्रिय या सामवैधनिक मुल्यों के विपरित नहीं होना चाहिए, यानि उसको मेंटे मुल्यों के लिए अनुचित नहीं हो इन बातों को ध्यान में रखकर आप कहानी लिख सकते हैं और इस पेपर की तैयारी कर सकते हैं आज की कक्षा में इतना ही धन्यवाद